आज हम बनाने जा रहे हैं fishbiryani, वो भी हैदराबादी स्टाइल में, और ये रेसिपी प्योर इंडियन वे में है। तो वीडियो एंड तक देखिएगा गाइस, मजा आ जाएगा। तो गाइस अपना स्टेप नंबर वन ये है कि हम आधा किलो राइस लेंगे और ये भाई तीन सौ अस्सी रुपए पर केजी के हिसाब से पड़े। राइस को हम अच्छे से धो के और इसे एक घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। ऑलराइट गाइस, अब बारी आती है फिश को मैरिनेशन करने की और अभी हम सोल फिश यूज कर रहे हैं। सबसे पहले हम इसमें फूड कलर ऐड करेंगे, रेड और येलो कलर को मिक्स करके बनाया हमने ये, और इसमें थोड़ा सा हम इमली का पानी ऐड करेंगे, एक एक चम्मच अदरक और लहसुन का पाउडर। बाकी मसाले आपको बता दें, गरम मसाला, लाल मिर्च, हल्दी, थोड़ा सा नमक क्योंकि फिश को ऑलरेडी लगा होता है, और ये सूखा धनिया, जीरा और अजवाइन, और ये देखिए हाफ प्याली चावलों का आटा और साथ में थोड़ी सी कलौंजी। अब इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। अजवाइन, जीरा और सूखा धनिया हमने भुना भी हुआ था। तकरीबन दो दरमियाने प्याज हैं, इसे हम अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे, ब्राउन कर लेंगे। तो गाइस प्याज जब तक ब्राउन हो रहे हैं हम अपनी मैरिनेशन वाली फिश जो है वो फ्राई कर लेंगे। इसके ऊपर राइस का आटा लगा होता है तो हमने इसे ज्यादा देर मैरिनेट भी नहीं रखना। अल्हम्दुलिल्लाह से फिश अपनी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे निकाल के एक बड़े से पतीले में रखेंगे जिसमें हमने अपनी बिरयानी रेडी करनी है। तो गाइस अब बारी आती है राइस को पकाने की, जिसमें हमने सबसे पहले पानी लिया और इसमें अदरक लहसुन का पाउडर और साथ में पिंक सॉल्ट ऐड करेंगे। अदरक और लहसुन का अगर पेस्ट है तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ हम इसमें ऐड करेंगे कुछ हरी मिर्चें और थोड़ा सा पुदीना और धनिया भी। तो गाइस ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह से प्याज जो है वो अपने ब्राउन हो चुके हैं। इसमें से हाफ जो हम मैरिनेशन के लिए रख लेंगे और हाफ मसाले के लिए। तो गाइस ये देखिए अब बारी आती है राइस को पकाने की। राइस अपने पक रहे तब तक हम इसका मसाला रेडी करते हैं बिरयानी का। ये देखिए सबसे पहले हम ये फ्राइड ऑनियंस लेंगे और ऑयल हम वही यूज कर रहे हैं जिसमें हमने ऑनियन फ्राइड किए थे, और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा पुदीना और धनिया और साथ ही साथ दो चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट और तकरीबन एक प्याली दही की इसमें आ जाएगी। और अब ये थोड़ी मसालों की लिस्ट आ चुकी है जिसमें गरम मसाला, सूखा धनिया, लाल मिर्च, हल्दी और पिंक सॉल्ट। ये ले जी। तो गाइस ये देखिए चावल अपने पक रहे, इसी के ऊपर से हम थोड़ा सा पानी लेंगे और ये मसाले में ऐड कर देंगे। अब ये देखिए ये मसाले को हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे और हल्का सा भून लेंगे। तो गाइस ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह से राइस सेवेंटी से एटी परसेंट कुक हो चुके हैं। इसमें से जो पानी होगा थोड़ा बहुत वो हम स्टेन कर लेंगे। तो गाइस राइस अपने स्टेन हो रहे हैं। अब ये मसाला भी रेडी हो चुका है, ये फिश के ऊपर हम डालेंगे। और अब बारी आती है अपने खूबसूरत राइस को इसमें ऐड करने की, माशाअल्लाह। और जैसा कि आप देख सकते हैं हमने काफी बड़ा पतीला यूज किया है ताकि ये राइस खिले खिले रहे। तो गाइस अब इसके ऊपर हल्के से फ्राइड ऑनियंस हमने ऐड करेंगे और इस पे थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे और बिल्कुल हल्का सा तड़का फूड कलर का और बिल्कुल हल्का सा ऊपर धनिया और पुदीना। दो से तीन मिनट हमने हाई फ्लेम पे पकाया है। अब बारी आती है इसे दम लगाने की और वो भी लो फ्लेम पे। जिस चीज का था हमें इंतजार, माशाअल्लाह दम खुल चुका है। जैसा कि आपको पता है टाइम हुआ चाहता है, प्लेटें ले आओ और अपनी Hyderabadi fishbiryani ले जाओ।
भाई दिखने में खूबसूरत और मज़ेदार चीज़ ये है कि फ़िश में कांटे नहीं होने, बंदे ने ऐसे बस स्पीडों में रगड़ जाने। और वो बंदे का नाम है माखा।